तो देखा आपने लोगों में किस तरह से नए साल को लेकर उत्सा है मस्ती के माहोल से गुलजार ये तस्वीरे जिरकपूर में 31 दिसंबर की रात की है जब लोग 2020 को अलविदा कहकर 2021 का स्वागत कर रहे थे घने कोहरे में जब Zero Visibility थी तब भी ये लोग अपनी सोसाइटी में बाहर डांस करते रहे और सभी ने नए साल का नाच गा कर स्वागत किया और ठिटूरने वाली इस ठंड में ना केवल यूवा बलकि बच्ची और बुजुर्ग भी खुशियों में जुमते हुए दिखाई दिये जी हाँ आपको नए साल को लेकर हुए जशन जीरकपूर में भले ही मोसम का तापमान लगातार गिर रहा है लेकिन अगर बात नए साल को लेकर लोगों में जोश की करें तो लोगों का जोश नए साल को लेकर उत्सा लगातार बढ़ता जा रहा है और नए साल के स्वागत में लोगों में काफी उत्सा देखने को मिला जब प्रथम तहलका की टीम ने लोगों से बात की और इतनी ठंड में इतने जोश के साथ नए साल का स्वागत करने का कारण पूछा तो इस दुरायन महिलाएं और बच्चों ने क्या कुछ कहा सुनिये अच्छा यहां से करोना गया ना देश से अभी नहीं गया है आपको क्या लगता है मतलब देख सकते हैं यह बड़ों के साथ साथ जो है वो बच्चों में भी खासा उत्सा देखने को मिल रहा है और आपको मैं एक लॉंग शोट में दिखाती हो कि किस तरह से जो है यहां पर बच्चे महिलाएं बुजूर्द सारे सब में बहुत जादा जोज जो है यहां पर देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हैं ससाइटी के लोग बारा वजे भी गहरी धुंद में जब लोग विजिवल्टी है उस दोरान भी उस दोरान भी यहां पर जोशन मनाया जा रहा है और किस तरह से एकसाइटमेंट है यह आप देख सकते हैं बता दे कि 2020 में मार्ट से ही लोगों को करोना जैसी महमारी के डर से जूजना पड़ा और अभी भी महमारी का डर है लेकिन लोग अब बस नए साल में यही दुआ कर रहे हैं कि नया साल एक बार फिर से पहले की तरह समय वापस लेकर आए और इस महमारी से निजात मिले इसल यह लोगों में नए साल को लेकर काफी खुशी है और प्रथम तहलका भी यही दुआ करता है कि नया साल सब के लिए खुशियों भरा हो और इसी दुआ के साथ प्रथम तहलका की तरब से सभी को नए साल की बहुत-बहुत बधाई प्रथम तहलका के लिए जिरक पुल से अ बीवर माकी रिपोर्ट